FMT, T&TI क्या होता है यह इसका फुल फॉर्म होता है Farm Machinery Training and Testing Institute यह जो होता है यह आपका Ministry of Agriculture and Farmers Welfare के अंतरगत होता है और जो आपका Ministry Agriculture of Farmers Welfare की Ministry है उसके अंतरगत चलता है और जिसमें आपका Department of Agriculture, Culture, Cooperation and Farmers Welfare का जो Mechanization and Technology Division होता है उसके अंतरगत यह चारो Training Centers जो है Training and Testing Center यह वान होता है जिसमें आपके पहला Training Center CFMTTI तो इसका फुल फॉर्म होता है Central Farm Machinery Training and Testing Institute जो आपका बुद्नी में है MP Madhya Pradesh State में पढ़ता है 1955 में बना था दूसरा है NRFMTTI Northern Releasers Farm Machinery Training and Testing Institute जो हिसार यानि हर्याना स्टेट में है और जिसका शिला विद्नीयास 1907 में हुआ था तीसरा SRFMTTI है Southern Releasers Farm Machinery Training and Testing Institute तो यह गाले डिने में है जो आपका आंधरा प्रदेश्न पढ़ता है ठीक है जो 1983 में उपिन हुआ था और चौता है Northern Eastern Releasers Farm Machinery Training and Testing Institute जो विष्णा चैरली में है जो असम में असम राज्य में पढ़ता है और जो वो टेस्टिंग CFMTTI बुद्नी में होती है ठीक है और बाकी Training Centers में भी टेस्टिंग होती है लेकिन अलग-अलग अग्रिकल्चर मशीन ग्रीज की होती है ठीक है अब इसके मेंडेट्स क्या है इस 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 इंस्टिटूट के तो सबसे पहला मेंडेट्स इसका रहता है कि Human Resource को Development करना Farm Machinery के छेत्र में ठीक है तो यहां पर इस कारे के लिए क्या होता है कि यहां पर ट्रेनिंग चलाई जाती है ठीक है जो आपकी U2, T1 और Academic U2 होती है User Level मतलब User Level Course होते है User Level First होते है उनकी Categories होती है दो टाइप की Course होते है User Level and Technician Level ठीक है और User Level में क्या होता है कि आ ताकि इसमें जो होता है किसानों या किसानों के बैच्चे जो ट्रेनिंग लेना चाहें और वो यह चाहें कि उनको कुछ स्टाइफेंट में मिले तो यहां पर कुछ स्टाइफेंट का भी Government की तरफ से प्रावाधान है जो अलग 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 है ठीक है अलग अलग है तो उस अलग है तो उनकी जो डिटेल्स होगी वह मैं आपको यूटूब पर जब मैं यह वीडियो डालूंगा तो आपके वहां पर डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा आपको अमारा एक यूटूब चैनल भी है अमेतरोडा की नाम से ठीक है तो आप अगर चाहें तो बाद में इस वीडियो को वहां से भी देख सकते हैं आज से जो है हमने option start किया है तो आप सबी लोग वहां से जाकर के देख भी सकते हैं इस वीडियो को recorded lecture है लेकर देन उसके बाद टेस्टिंग का दूसरा मतलब यह तो हो गया Human Resource Development के चैनल में काम और इसके अलावा एक काम को ताकि जो है उनका डवलप्मेंट हो सके अग्रिकल्चर मशीन फार्म मशीनरी के छेत्र में अच्छा दूसरी चीज होती है यहाँ पर टेस्टिंग इवल्यूशन एंड सर्टिविकेशन ऑफ ट्रेक्टर एंड अधर फार्म मशीनरी एंड इंप्लिमेंट तो पहली चीज हमने बात करी जो हो गया द grant करोमशीनरी चाहिक आती है वह है हमारी टेस्टिंग वल्यूशं तो टेस्टिंग यहां पर करते हैं तो जो आजकल फ़लप बमशीनरी में फ़ल टैस्टिंग धैया यहां पर औ फार्म होता है कि फॉनको कि सेंटिपा tweeting किया जाता है टेस्टिंग से और उन्ते जो है गवर्मेंट मेनिफिट से तभी मिलते हैं जब आप कोई भी जो फार्म जो में जो में जो मशीनरी मशीनरी को बना रही है ट्रेक्टर प्रेड्यूसर कंपनी है वह कंपनी यहां से पर्टिकॉलर मॉडल को टेस्ट कराती है और वह ट्रेक्टर पास होता है ठीक है तब जा करके उसको शूर्डिदिगेटिंशन मिलता है और वह ट्रेक्टर जो है आपका गवर्मेंट के सबसीटी होती है वह चूट यहां से टेस्टिंग से वरिफाइए होने के बाद ही आपको मिलती है इसके दो फाइदे होते है that । पहला फाइदा यह होता है कि आपको एक तो गुर्वत्ता क्मपनियों की फाइदा यहां से होती है और उनका जो result होता है वो भी काफी strictly जो है उन्हें norms के according ही publish किया जाता है ठीक है तो पूरी तरीके से ही जो काम होता है supervision में होता है in agriculture engineers and agriculture के ST होते हैं senior technical assistant होते है technical assistant होते है इस तरह से पूरा एक team होती है जिसके under the supervision यह work होता है ठीक है और काफी सारी machinery होती है जो काफी high tech है उन सब के दौरा इसको टेस्ट किया जाता है और पर्टिकुलर हर टेस्ट की बात हम आगे के लेक्चर में इसी लेक्चर में आगे बात करते हैं तो यहां पे पर्टिकुलर किन-किन जहां पे क्या क्या टेस्ट होते हैं चारो जो आपकी FMDTI है तो सबसे पहले जाती है हमारी CFMDTI यानि Central for Machine Training and Testing Institute जहां पे आपका पर्फॉर्मेंस टेस्टिंग की जाती है टेक्टर की CMVR का सटिफिकेशन दिया जाता है CMVR होता है Central Motor Vehicle ठीक है तो CMVR Certification भी यहां से दिया जाता है CMVR के बारे मैं आपको आगे और बताऊंगा अब भी फिर उसके बाद मैं बताता हूं Testing of other agriculture machinery, other agriculture machinery की भी टेस्टिंग होती है Power Tailer Combined Harvester and Implements Exhaust Mass Emission Test तो इन सब की जो हमारा Combined Harvester था इन सब की टेस्टिंग अब NRFM TTI में होती है तो यहां पे only आपके ट्रेक्टर की टेस्टिंग होती है Power Tailer की टेस्टिंग होती है